सबसे पहले आलोग शर्मा जी शुरुआत आपसे करते में बीजेपी की ओर से सीधा अमला किया जा रहा है दोटूग पार्टी कह रही है कि इतना सियासी ड्रामा करने की क्या जूरत है जब याचना के लिए कोड का रुक किया जा रहा है राहूल गांदी की ओर से बड़े लीडर हैं एक्स कॉंग्रेस प्रेजिडेंट हैं और उनके उपर गलत तरीके से केस लादा गया पूरी पार्टी उनके साथ खड़ी है और पूरी पार्टी वहाँ पर मौजूद है यह अच्छी बात है और यह हमने बिलकुल ऐसा नहीं है कि कोई किसी कशक्ती ही किया है बीजेपी बताए कि तमाम मौकों पर बीजेपी के लीडर्स के उपर जब इस तरह की बात आती है तो यह लोग क्यों जाते हैं खैर अब तो बीजेपी के पास वाशीन मशीन है अब तो कुछ हो गई नहीं लेकिन दिक्कत यह बहुत दिन से कह रहे थी जाते क्यो नहीं जाते क्यों नहीं कोट हमें चहाजी तक पूछ रहे थे अब चले गए हैं तो अब दिक्कत है इनको लेकिन खैर आज देश को पूरी तरह से बधाई हो एक और चौदर महां एक बंदरगाह जो है कराईकल का वो कोटक महिंद्रा के फ्रॉड के आरोप के बावजूद अडानी को दे दिया गया है तो ये एक नियाएक प्रक्रिया और ये सब मामुली चीजें हैं ये तो चलती रहेंगी मुझे लगता जो असली मुद्दा है वो ये है कि जो अडानी ने देश के साथ इतना बड़ा फ्रॉड किया है जिसमें मोदी जी की और सरकार की भूमी का नजर आती है उसकी जांच क्यों नहीं हो रही उसकी जेपीसी क्यों नहीं हो रही बीजेपी पूरी एक व्यापारी को बचाने के लिए पूरी सरकार एक अडानी के सामने क्यों खड़ी हुई है मुद्दा ये है आज मुद्दा ये नहीं है कौन गया कौन नहीं गया माइन लोग जी ने जो सवाल उठाए है और राहुल गांदे ने कुछ दिर पहले ट्वीट किया है उनके ओर से लिखा गया है ये मित्रकाल के वरुद्ध लोकतंद्र को बचाने की लड़ाई है इस संघर्ष में सत्य मेरा अस्र है और सत्य ही मेरा आसरा और अपने फोटो ट्वीट की है हाथ लाते हुए क्या होगा इस पर जवाब आपका प्रेम्शुक्ला जी Oh तब तो विमान अपरंड कर लेते थे अब इनकी इतनी हिम्मत नहीं कि विमान अपरंड कर लें तो नेशनल हेराड का केस हो तब यह प्रेशर बनाने कोशिश करेंगे अब कोट का मामला है एक आदमी अहंकार में जूट बोलकर पूरे पिछड़े जातियों का अपमान करता है उसको कोट अपराधी कहती है उस अपराधी को आप निर्दोस सिद्ध करने के लिए कोट पे दबाव डालने का प्रयास करते हैं कोट बिलकुल दबाव में नहीं आए ऐसी चीज़ों पर विधान और समिधान से ये देश चलेगा ये अहंकार से और मि्या प्रलाव से नहीं चलेगा किस बात के लिए उनको दंड दिया गया था और इस बात के लिए दिये गया थ हैं आद पिठ्ड़ी कोशिश कर रहे थे आप पीछ इदंबरं की रफ्तार होंगे तो दबाव नहीं होगा डीकेशिव कुमार होंगे तो दबाव नहीं होगा पीद नरशिंग रान कर लिक्ट भी एक जमादही को अप्राधी करार कैसे दे और सवाल ये भी है आलोग शर्मा जी यहां पर सत्य की जिस लड़ाई का जिक्र राहूल गांधी के और से किया जा रहा है लेकिन बयान तो सारे मोधी चोर ही क्यों होते हैं इस बयान को लेकर बबाल था जिसके बाद उनको सजा सुनाई गए और उस मामले में रहत की आप पहले सेंटेंस बोला उसमें जमीन और आस सुनिया न जरा सुनिया जरा इतना बीजेपी के लिए पक्षमत रखिए शांती से स्टेटमेंट को इतना ट्विस्ट मत दीजिए अदर माल लिया है अब मुझे वो बताने की जो मर्जी स्टेटमेंट आप पलटके देते है अरे अलोग शर्मा जी ऐक सेंट अधालत प्रमा लिए यहां दो एक सेंट आ का जान की बात कर रही होगा घंगू सेंट माइग लोग दो जान जब्द्द बात बात कर रही है यहां पर मुद्दे पर ही हूंगी एक सिकन आलोग शर्माजी आजकल आपकी कुछ बयानों को लेकर आपके नेता आपकी तारीश कर रहा है इसका मतलब यह कत्ते नहीं होगा कि अब बिल्कुल नहीं आप मेरे उपर गलत आरूप लगाएंगे मैं आपको बोलने नहीं मुझे गलत बात है ऐलोग शर्माजी आप मांस्टेर्ट्मन रिपीट करवाईए और रिपीट कर आईए रिमाइंड कर आईए अभी आपके कहने से मेरे बयान से अदालत नहीं चल रही है मेरे बयान से अदालत नहीं चल रही है आपके नहीं ता कि बयान पर अदालत ने दो साल की सजा सुनाईए आंकर महधिया बीजेपी की पैरवी करते सीमा इमतलाएंगी आप छोड़ दीजे वापस आते हैं मुद्धे पर बात नहीं आए पालिका की आईए है मैं फिर कहूंगा या तो चलवा दो उसको नहीं तो हप अप अपनी गलती माइन के शंथा रहाू वापस आते है यह पर दंकी देने से नहीं चलेगा आलोग admit दे का अपपा आलोग शवाजी यह बहुत गलत तरी उप अ Qतर नहीं पर दास्ट करूंगी